Hi guys, I am Vanshika Agrawal और आज हम पढ़ेंगे class third NCERT English book का chapter how creatures move. So let's start. So इस chapter का नाम है how creatures move, जो कि एक पोयम है। इस पोयम में बताया गया है कि जो अलग-अलग टाइप के क्रीचर्स होते हैं वो बढ़, आगे कैसे बढ़ते हैं, यानी वो चलते कैसे हैं। The lion walks on padded paws, the squirrel leaps from limb to limb. इसमें बताया गया है कि जो शेर होता है ना, वो अपने गद्देदार पंजों से चलता है और जो स्क्विरल होती है वो छलांगे लगाती है। While flies can crawl straight up a wall and seal can dive and swim. और अब बताया गया है कि जो फ्लाई होती है ना, जो मक्खियाँ होती हैं, वो तो एक दीवार पर सीधा भी चल सकती हैं और जो सील्स होती हैं वो स्विम कर सकती हैं, यानी तैर सकती हैं। The worm he wriggle all around. और जो वॉर्म होता है, आपने देखा होगा, जिसे हम केचुआ बोलते हैं ना, जो वॉर्म होता है वो तो सारे में घूमता रहता है। The monkey swings by his tail. और जो बंदर है वो अपनी पूंछ से झूला झूलता है। The bird may hop upon the ground. और जो बर्ड्स होते हैं, यानी जो पक्षी होते हैं ना, वो ग्राउंड पर उछलते हैं। और spread their wing and sail. और वो अपने पंखों को फैलाकर उड़ भी जाते हैं। But boys and girls have much more fun, they leap and dance and walk and run. लेकिन जो लड़के लड़कियां होती हैं ना, उन्हें तो और भी मज़े आते हैं, क्योंकि वो तो कूद सकते हैं, डांस कर सकते हैं, चल सकते हैं और दौड़ सकते हैं। मैं आपको अगर फिर से बताऊं तो इसमें बताया गया है कि जो लॉयन है, जो शेर होता है, वो अपने गद्देदार पंजों से चलता है। स्क्विरल कूदती है, यानी गिलहरी कूदती है। और जो फ्लाइज होती हैं, जो मक्खियाँ होती हैं, वो दीवार पर सीधा चलती हैं। सील तैरती है। और जो वॉर्म होता है, जो केचुआ होता है, वो सारे में रिगल करके घूमता है। जो मंकी होता है, जो बंदर होता है, वो अपनी पूंछ से सारे में झूला झूलता है। और जो बर्ड्स होते हैं, जो पक्षी होते हैं, वो ग्राउंड पर यानी ज़मीन पर उछलते हैं और अपने पंखों को फैलाकर तैरते भी हैं, यानी उड़ते भी हैं हवा में। लेकिन जो लड़के लड़कियां होती हैं उनको तो और भी मज़े होते हैं, क्योंकि वो कूद सकते हैं, डांस कर सकते हैं, चल सकते हैं और दौड़ सकते हैं। सो, ये थी इस पोएम की एक्सप्लेनेशन। अब हम इसके न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। हमने इस पोएम में क्या क्या नया सीखा? हमने सीखा पैडेड यानी गद्देदार, हमने सीखा लिम्ब यानी अंग, हमने सीखा क्रॉल यानी रेंगना, हमने सीखा डाइव यानी तैरना, हमने सीखा विगल यानी लोटना। नेक्स्ट हमारे पास दिया है match the word in column A with those in column B. So यहाँ पर आपको दो कॉलम दिए गए हैं, A and B. Column A में आपको क्रीचर्स के नेम दिए गए हैं एंड वो कॉलम बी में दिया गया है कि क्रीचर्स कैसे मूव करते हैं, आपको उससे मैच करना है। फर्स्ट आपको दिया गया है लॉयन। सो लॉयन क्या करता है? लॉयन वॉक करता है। स्क्वेरल लीप करती है एंड फ्लाइज क्या करती हैं?
फ्लाइज क्रॉल करती हैं यानी वो रेंगती हैं। सील्स डाइव करती हैं, तैरती हैं। वॉर्म्स क्या करते हैं? वॉर्म्स विगल करते हैं। मंकी स्विम करते हैं एंड बर्ड्स बर्ड्स क्या करती हैं? बर्ड्स होप करती हैं यानी वो कूदती हैं। नेक्स्ट हमें दिया गया है arrange these movement words from slow to fast. So यहाँ पर कुछ मूवमेंट्स और वर्ड्स दिए गए हैं, हमें उन्हें कुछ ऐसे ऑर्डर में लगाना है कि वो सबसे पहले स्लो आए, फिर सबसे जो आगे वाला शब्द आए वो सबसे फास्ट आए। जैसे हमें लगा सकते हैं क्रॉल, फिर होप, फिर walk and run. Underline the letter which are silent in the following words. So यहाँ पर आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, आपको उन लेटर्स पर अंडरलाइन करनी है जो इस वर्ड में साइलेंट हैं। जैसे वॉक में एल साइलेंट है, स्ट्रेट में जी एच साइलेंट है, मोर में ई साइलेंट है एंड कॉट में जी साइलेंट है, काम में एल साइलेंट है एंड टॉक में फिर से एल साइलेंट है। Now we have say aloud, इसमें आपको इन्हें पढ़ना है। Squirrel, question, queen, quiet, quilt, quite and quit. Next हमें एक पोएम दी गई है। Squirrel squirrel on the tree, running quick as can be, quickly quickly come catch me. Next हमें दिया गया है what do you do when you are bored. अब आपको बताना है कि आप क्या करते हैं जब आप बोर हो जाते हैं। Lakshamma sings a song when she is bore. अब यहाँ पर बताया गया है कि एक लड़की है लक्ष्मम्मा, वो तो गाना गाती है जब वो बोर होने लगती है। Ratnakar reads a book, Gopal talks to his friend and Anjaiah writes a story. Leelamma goes for a walk, Prabhakar goes to sleep. What do you do when you are bored? So ये था आपका chapter. एंड अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe करें। Thanks for watching.